परिचाए, आईए पिता जी, बड़े खुब बारे में चलें, आराम से रोहित, आराम से, वाह, ये उपर जा रहा है, हम अब पक्षी की तरह उड़ाएं हैं, पिता जी, मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ, आहां रोहित, पूछो, ये वायू में उपर कैसे जाता है? पस्तित वायू को गर्म करने के लिए गैसिये इंधन का उपियोग किया है, जिससे खुबारा जमीन से उपर उठकर हवा में आ किया है, ठीक है पिता जी, मैं तुम्हें एक और बात बताना चाहूँगा, कि गैसी अवस्था की निश्चित आकरिती नहीं होती, इस पार्ट के अंत में आप निम्निक करने में सक्षम हो जाएंगे, अंतरा अनुक वलों की व्याख्या करना, ठोस, द्रव तथा गैसी अवस्था के मत्थे अंतरिस पश्चि करना, गैसों का नियम बताना, आदर्श गैस का समी करन बताना, डाल्टन का आंशिक दाप का नियम बताना, गैस के अनूग गतिक सिध्धान्द का वणन करना आदर्श गैसों तथा वास्तवी गैसों के बीच अंतर करना द्रवों के वाशपदाब पर चर्चा करना और प्रिश्ट तनाव तथा श्यानता का वणन करना अंतरा अनूक बल अणुओं के बीच आकर्शन के वे बल जो अणुओं को एक साथ रखते हैं वे अंतरा अणुख बल कहलाते हैं अणुओं के बीच आकर्शन बल के कारण उर्जा आन्विक अन्योन निक्रिया उर्जा कहलाती है आणविक अन योनिक कन्य क्रियाओं के कारण अंत्रा अनुक आकरशन वा प्रतिकरशन बल उत्पन होते हैं आकरशी अंत्रा अनुक बल वान डेर वॉल्स बल भी कहलाते हैं प्राकीरण बल असवा लंडन बल इलेक्ट्रोन परमाणों पर अधिकांश समय सम्मित रूप से वित्रित रहता है, लेकिन किसी क्षण में नाभिक के परितह इलेक्ट्रोनों के वित्रण में कुछ असम्मिती भी हो सकती है, जिससे एक विद्धुत दुईध्रव उत्पन होता है। जिससे वो भी दुईध्रुव हो जाता है। ये दो दुईध्रुव आकर्शित होते हैं और इनके बीच आकर्शन का ये बल टाकिनन बल अत्वा लंडन बल कहलाता है। ये आध्रुव ये अनों में तथा नौबल गैसों में भी होता है। उधारन के लिए पर्माणू का सम्मित वित्रण है और अन्य का असम्मितिय वित्रण है तथा असम्मितिक वित्रण वाला पर्माणू अन्य पर्माणू के इलेक्ट्रोन वित्रण को विरुपित कर देता है। जिससे आकर्शन बल उत्पन होता है। दूई धुव दूई धुव बल आवेशित सिरों के बीच इस्थिर वैदिध अन्योनिक रियाओं के कारण उतपन उते हैं. किसी अनु का धनात्मक सिरा अन्य अनु के धनात्मक सिरे को आकरशित करता है, तथा इसके प्रतिलोंता होता है. ये आवेश डेल्टा द्वारा प्रदशित किये जाते हैं दूइद्रूव प्रेरित दूइद्रूव बल ये स्थाई दूइद्रूव रखने वाले अणों तथा स्थाई दूइद्रूव नहीं रखने वाले अणों जैसे की CH4, CCL4, BF3, SO3 इत्यादी के मद्धे कारेरत आकर्शन बल होता है उधारण के लिए एक दूइद्रूव नहीं जैसे की HCl एक अरगन नहीं में इलेक्ट्रोन अबर को विरूपित करके एक दूइद्रूव प्रेरित कर सकता है आयन या स्थाई दूइद्रूव तथा प्रेरित दूइद्रूव के मद्धे एक स्थिर वैद्यूत आकर्शन उपस्तित रहता है ये अंतरा अनुक बल एक दूइद्रूव प्रेरित दूइद्रूव आकर्शन कहलाता है हाइडोजन आबंद हाइडोजन आबंद को ऐसे इस्थिर वैद्युत आकर्षन बल के रूप में परिभाशित किया जाता है जो एक अणों के सहसेयोजी रूप से आबंदित हाइडोजन परमाणों तथा अन्ने अणों के रण विद्युती परमाणों के बीच उपस्तित रहता है हाइडोजन आबंद को खंडित रेखा द्वारा प्रदशित किया जाता है उधारन के लिए हाइडोजन फ्लोराइट के मामले में हाइडोजन आबंद एक अणों के एच परमाणों तथा अन्ने अणों के फ्लोरीन परमाणों के बीच उपस्तित रहता है जैसा की नीचे विद्युती परमाणों जैसे की फ्लोराइड, आक्सीजन या नाइट्रोजन के साथ आबंदित होना चाहिए। अन्य अणों की वैद्युत रणात्मक्ता जितनी ही उच्य होगी, हाइट्रोजन आबंद की द्रणता भी उतनी ही अधिक होगी। उश्मिय उर्जा वह उर्ज जो अणों को परस पर दूर करती है, उश्मिय उर्जा कहलाती है। इसे द्रफिद्वरा इसके तापमान के कारण अवधारित उर्जा की रूप में परिभाशित किया जाता है। और ये अणों की उश्मिय गती या अणों के संचलन की माप भी है। अंतरा आणविक पल बन उश्मिय अन्योन निक्रियाएं। द्रविकी तीनों अवस्थाएं वास्तों में आणविक अन्योन निक्रिया उर्जा तथा उश्मिय उर्जा के बीच स्पर्धा का परिणाम है। ठोसू में आणविक अन्योन निक्रियाएं अत्यंत्य प्रबल होती हैं तथा अणों में उश्मिय उर्जा कम होती है। द्रवों में आकरशन बलों तथा उश्मिय उर्जा के बीच एक सुक्ष्म संतुलन निरमित रहता है। तापमान में बढ़ोत्री उश्मिय उर्जा को और बढ़ा देती है। और अंतता एक ऐसी इस्थिती प्राप्त होती है जहां अणूं विलक हो जाते हैं और लगभग सौतंत्र निकायों की तरहा पेवाहर करते हैं। ये अवस्था गैसी अवस्था कहलाती है। गैसी इस्था गैसी इस्था कहलाती है। गैसें उस पात्र को पूरी तरह से भर देती हैं जिसमें उन्हें रखा जाता है। गैसों की विशेष्टाएं। गैसों या उनके मिश्रणों का संगठन समांगी होता है। नगर्णें अंत्रा अनुक बलों के कारण गैसों का घनत्व अत्यंत कम होता है। गैसें दाब लगाती हैं। गैसों का ठोसों या द्रवों की तरह निश्चित आकृती और आयतन नहीं होते। गैसों की उश्में उज़ा आणविक आकरशन से काफी अधिक होती है। गैसों का नियम बॉयल का नियम यानि दाब आयतन संबंध। किसी गैस के दिये गए द्रवेमान का आयतन नियतांक तापमान पर इसके दाब के व्युत क्रम अनुपाती होता है। नियम की गणिती ये व्याख्या। आयतन नियतांक तापमान एवं द्रवेमान पर दाब के व्युत क्रम अनुपाती होता है। वी बराबर के गुणे एक बटे पी, जहांके आनुपातिकता नियतांक है, पे वी बराबर के बराबर नियतांक, बाना कि टी ताप पान पर पी एक दाब वाली गैस के एक दिये गए द्रवेमान का आयतन वी एक है, अब यदि समान ताप मान पर दाब को परिवर्तित करके पी दो कर दिया जाता है, तो आयतन परिवर्तित होकर वी दो हो जाता है, चारों चरू, पी एक, वी एक, पी दो और वी दो के बीच मातरात्मक संबंद निम्ना नुसार व्यक्त है, पी एक, वी एक बराबर पी दो, वी दो नियतांक ताप मान एवं द्रवेमान पर, बॉयल के नियम का ग्राफिये निरूपन, ये वी बनाम पी का एक विशिष्ट ताप मान पर अंकन प्रदशित करता है, ये दर्शाता है कि पी के बढ़ने के साथ वी खड़ता है, ये एक विशिष्ट ताप मान पर पी वी बनाम पी का अंकन प्रदशित करता है, ये इंकित करता है कि P में नियमित पढ़ोत्री के बावजूद P V का मान नियतांक रहता है एक विशिष्ट तापमान पर P के सापेक्ष P V के अंकन से प्राप्त वक्र समतापी वक्र कहलाता है उच्चतर वक्र उच्चतर तापमान के संगत होता है ये एक बटे V के सापेक्ष P का विचल अंदर शाता है सीधी रेका इंगित करती है कि P में बढ़ोत्री होने के साथ एक बटे V में नियमित बढ़ोत्री होती है चास का नियम तापमान आयतन संबन कथन ताप की प्रतेक डिग्री में व्रिधी या कमी से गैस की निश्चित मात्रा के आयतन में उसके 0 डिग्री सेलसियस ताप के आयतन से एक बटे 273.15 की व्रिधी या कमी होती है यदि V 0 डिग्री सेलसियस तापमान पर गैस की निश्चित मात्रा का आयतन है तो V 1 एक डिग्री सेलसियस पर गैस का आयतन बराबर V 0 गुणे एक धन एक बटे 273.15 V T टी डिग्री सेलसियस पर गैस का आयतन बराबर V 0 गुणे एक धन ती बटे 273.15 निवनुतम संभव ताप जिस पर सभी गैसों का आयतन शूने माना जाता है परम शूने कहलाता है शूने के इस विकल्प पर आधारित ताप मापकरम परम ताप मापकरम कहलाता है ये मापकरम केल्विन ताप मापकरम भी कहलाता है चार्ल्स का नियम ये भी बताता है कि नियतांक दाप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन केल्विन मापकरम पर ताप मान के अनुक्रम अनुपाती होता है आयतन नियतांक दाब तथा द्रविमान पर तापमान के अनुक्रम अनुपाती होता है V बराबर K1 T जहां K1 समानुपातिकता नियतांक है माना की V1 T1 तापमान तथा P दाप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन है यदिदाब को नियतांक रखते हुए तापमान परिवर्तित करके T2 किया जाता है तो आयतन परिवर्तित होकर V2 हो जाता है चारों चरों V1 T1 V2 और T2 के बीच संबंध निमनानुसार व्यक्त है V1 पटे T1 बराबर V2 पटे T2 नियतांक दाप तथा द्रविमान पर चार्ल्स के नियम का ग्राफिय निरूपण आयतन तथा तापमान की प्रत्यक रेखा संबदाब कहलाती है गैल उसेक नियम दाप ताप संबंध ये नियम बताता है कि इस थिर आयतन पर किसी निश्चित मात्रा वाली गैस का दाप केल्विन तापमान के अनुक्रम अनुपाती होता है गनितिये रूप से दाप नियतांक आयतन तथा द्रविमान पर तापमान के अनुक्रम अनुपाती होता है पी बटे टी पराबर के तो नियतांक माना की टी एक तापमान पर तथा वी द्रविमान वाली निश्चित मात्रा वाली गैस का आयतन पी एक है अब यदि उसी आयतन पर तापमान परिवर्थित करके T2 किया जाता है तो संगत ताब P2 हो जाता है तब नियम के अनुसार P1 बटे T1 बराबर P2 बटे T2 आयतन एवं द्रविमान नियतांक रखते हुए गेल उसे के नियम का ग्राफिये निरूपान इस ग्राफ की प्रतेक रेखा समायतनी कहलाती है आवो ग्रादो नियम आयतन मात्रा संबंद इस नियम के नुसार तापमान तथादाप की समान दशाओं में समान आयतन वाली गैसों में समान संख्या में अड़ों होते हैं गनितिय रूप से आयतन गैसों के अणों की संख्या के अनुक्रम अनुपाती होता है वी बराबर के तीन एन जहां के तीन अनुपातिकता नेतांख है एक मोल गैस में अणों की संख्या 6.02.03 गुणे 10 की घा 23 होती है और ये आवो गात्रो इस्धिरांग कहलाती है अनुओं की संख्या निम्न रूप में ग्यात की जा सकती है N बराबर है M बटे कैपिटल M के जहां M बराबर अनुवेशनाधीन गैस का द्रविमान तथा कैपिटल M बराबर मोलर द्रविमान आदर्श गैस समीकरण गैस के निमों का पूर्ट या पालन करने वाली गैस आदर्श गैस कहलाती है बॉयल के निम, चाल्स के निम तथा आवो गात्रो के निम के संख्यों जन से आदर्श गैस समीकरण का विकास हुआ ये निम्न प्रकार व्यक्ति किया जाता है पी वी बराबर अन आर टी जहां आर आनुपातिक्ता नियतांक है जो गैस की मात्रा तथा गैस की प्रकृति से सौतंत्र है एवं सारुवत्रिक गैस नियतांक कहलाता है इसका मान 8.31 जूल प्रती केल्विन प्रती मोल होता है P गैस की निश्चित मात्रा का दाप है V गैस की निश्चित मात्रा का आइतन है T गैस की निश्चित मात्रा का दाप मान है N गैस के मोलों की संख्या है यदि निश्चित मात्रा में गैस के तापमान आइदन तथा दाप T1 V1 और P1 से बदल कर T2 V2 और P2 कर दिये जाएं तो हम लिख सकते हैं कि P1 V1 बटे T1 बड़ाबर P2 V2 बटे T2 ये समी करन संयुक्त गैसनियम कहलाता है मानक दापमान तथा दाप SDP गैसों के लिए मानक दापमान 0 degree Celsius 273.15 Kelvin तथा मानक दाप एक बार या दस की घात 5 पासकल के रूप में लिया जाता है SDP में किसी आदर्श गैस या आदर्श गैसों के संयोजन का मूलर आयतन 22.71098 लीटर प्रतिमोल होता है तौर दापमापन का एक अन्यमात रख है एक तौर पराबर 133.32 पासकल उधारन नाइटोजन कैस का एक नमूना SDP पर 320 खन सेंटिमीटर आयतन घेरता है 66 डिग्री सेल्सियस तथा 84,000 पासकल दाप पर इसका आयतन आंगडित करें हल दिया है पी एक बराबर 10 की घात 5 पासकल पी दो बराबर 84,000 पासकल वी एक बराबर 320 खन सेंटिमीटर टी एक बराबर 273.15 केल्विन पी दो बराबर 66 डिग्री सेल्सियस बराबर 66 धन 273.15 केल्विन बराबर 349.15 केल्विन हमें ग्याद करना है वी दो अताह गैस समी करण के अनुसार पी एक वी एक बटे टी एक बराबर पी दो वी दो बटे टी दो अताह वी दो बराबर पी एक वी एक टी दो बटे टी एक पी दो बराबर दसकी घात 5 गुणे 320 गुणे 349.15 बटे 273.15 गुणे 84,000 बराबर 473.00 गन सेंटिमीटर गैसिये पदार्थ का घनत्व एवं मोलर द्रवेमान गैस का मोलर द्रवेमान निम्न सूत्र द्वारा ग्यात किया जा सकता है M बराबर D गुणे R गुणे T बटे P जहां D बराबर M बटे V गैस का घनत्व है M गैस का द्रवेमान है V गैस का आहतन है R सार्वत्रिक गैस नियतांक है T गैस का तापमान है P गैस का दाप है Dalton का आंशिक दाप का नियम नियतांक तापमान पर एक निश्चित आयतन में सीमित दू या अधिक अन्योन निक्रिया से विहीन गैसों के मिश्रण द्वारा लगाया जाने वाला दाप समान आयतन में प्रतिक गैस दौरा अकेले लगाये जाने वाले दावों के योग के बराबर होता है गैसों का प्रतक प्रतक दाप आंशिक दाप कहलाता है यदि T तापमान तधा V आयतन पर अन्योनिक गरिया से विहीन गैसों के मिश्रण का कुल दाप P है तथा P1, P2, P3 इत्यादी गैसों के आंशिक दाबों को निरूपित करते हैं तो P बराबर P1 जमा P2 जमा P3 जमा इत्यादी टीवी नियतांग हैं। माना की हमारे पास तीन पात्र हैं जिन में से प्रतेक की धारिता एक लेटर हैं। मेनोमीटर P1 दाब प्रदर्शित करता है तथा दूतिय पात्र से जोड़ा गया मेनोमीटर P2 दाब प्रदर्शित करता हैं। तो तीसरे पात्र में दाब P1 जमा P2 होगा। जलवाश्प का दाब किसी विशिष्ट तापमान पर नियतांग होता है और ये उस तापमान पर जलिये तनाव के रूप में जाना जाता है। शुष्ग गैस के दाब की गणना पुल दाब से जलिये तनाव को घटाते हुए की जा सकती है। मोल अंश के रूप में आंशिक दाब मोल अंश घटक के मोलों की संख्या का मोलों की कुल संख्या से अनुपात होता है। T तापमान पर V आयतन के एक पात्र में P A और P B क्रमिक आंशिक दाबों के साथ दो गैसों A और B के एक मिश्रण पर विचार करें. तब P A पराबर N A R T बटे V, P B पराबर N B R T बटे V. गैस A और B के आंशिक दाब को निम्ननुसार व्यक्ति किया जा सकता है. P A बराबर X A गुणे P, P B बराबर X B गुणे P, जहां P कुलदाब X A और X B गैसों A और B के मोल अंश है. अथा किसी मिश्रण में गैस का आंशिक दाब इसके मोल अंश तथा मिश्रण के कुलदाब के गुणन फल के बराबर होता है. गैसों का अणुगतिक सिध्धान्द। गैस के अणुगति सिध्धान्द के अभी ग्रिहित निम्न है. सभी गैसे अतियंते छोटे कड़ों की बड़ी संख्या से इंदिरमेत होती हैं, जो अणुग कहलाते हैं. ये अणुग बड़े अंत्रालों द्वारा एक दूसरे से प्रिथक होते हैं, इसलिए अणुगतिक आईतन्द। गैस के कुलायतन की थुल्ला में नगर्णे होता है. ये अणुग विरामावस्था में नहीं होते, बलकि इन में तीव्र अनियत यानि यादरिच्छिक गती होती हैं. इनकी गती के दौरान ये एक दूसरे से तथा पात्र की दिवारों से संघट करते हैं, यानि टकराते हैं. गैस का दाब पात्र की दिवारों के विरुथ गैस अनुओं की बंबारी के कारण होता है. अनुओं का परस पर तथा पात्र की दिवारों से संघट पूर्टया प्रत्यास्थ होता है. अर्थाद गतिज उर्जा का हिरास या प्राप्ती नहीं होती. हाला कि ऐसे संघट्टों के कारण उर्जा का पुनर वित्रण हो सकता है गैस के अड़ों के बीच कोई आकर्शी बल नहीं होता वे एक दूसरे से पूर्टिया सौतंत्र होते हैं किसी क्षण में विभिन अड़ों में विभिन वेक तथा इसलिए विभिन उड़ जाएं रहती हैं हाला कि अड़ों की औसद कति जूर्जा परमताप के अनुक्रमानुपाती होती है वास्तवी गैसों का वैवाहार आदर्श गैस वैवाहर से विचलन हम वास्तविक गैस के आदर्श वहवाहर से विचलन को सम पीडियता कारक Z द्वारा दिखा सकते हैं, जिसे निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है Z पराबर PV बटे NRT आदर्श गैस की स्थिति में PV पराबर NRT अता Z पराबर 1 वास्तविक गैस की स्थिति में PV Z NRT के पराबर नहीं है, अता Z 1 के पराबर नहीं है अता वास्तविक गैस की स्थिति में Z कमान 1 से कम या 1 से अधिक हो सकता है जब Z 1 से कम होता है, तो इसका अर्थ रणात्मक विचलन से होता है इसका आशय है कि गैस आदर्ष वैवाहर की अपेक्षा से अधिक संपीटनिय है जब Z एक से अधिक होता है तो इसका आशय धनात्मक विचलन से होता है इसका आशय है कि गैस आदर्ष वैवाहर की अपेक्षा से कम संपीटनिय है आदर्श वहवाहर से विचलन के कारक, गैस के अणों गतिक सिध्धान्द की दो दूशपून कलपनाओं की कारण होता है, जो निम्न है गैस के अणों का आयतन, गैस द्वारा घेरे गए आयतन की तुल्ला में नकरने होता है गैस के अड़ों के बीच आकर्शन पल न करने होता है वांडर वाल्स का समीकरण सन 1873 में वांडर वाल्स ने गैस समीकरण को संशोधित करके इसे वास्तवी गैसों के लिए प्रयूज निये बनाया जो की P प्लस A N वर्ग बटे V वर्ग गुणे V माइनस N B बराबर N R T इस्थिरांग A और B वांडर वाल्स इस्थिरांग भी कहलाते हैं गैसों का द्रवी करण तापमान में कमी तथा दाप में बढ़ोतरी करते हुए गैस का द्रवी करण किया जा सकता है क्रांतिक ताप की अवधारणा 13.1 डिक्री सेल्सियस के निम्न तापमान पर गैस की अवस्था में रहती है निम्न दाप पर जिससे बिंदू A द्वारा दिखाया गया है दाप में बढ़ोतरी किये जाने पर गैस का आयतन वक्र A B पर घटता है बिंदू B पर द्रवी करण आरंब हो जाता है अताहरेखा B C के अनुदेश आयतन तेजी से गिरता है बिंदू C पर द्रवी करण पून हो जाता है अब दाप में और बढ़ोतरी करने से आयतन पर बहुत कम प्रभाव परता है क्योंकि द्रव बहुत कम संपीट्टे होता है इसलिए एक ठाल वक्र C D प्राप्त किया जाता है अता भाग A B के अनुदेश कारपन डाय ओक्साइड केवल गैस के रूप में रहती है भाग C D के अनुदेश केवल द्रव अवस्था में रहती है तथा भाग B C के अनुदेश द्रव और वाश्थब एक दूसरे के साथ सामय अवस्था में रहती है 21.5 डिग्री सेल्सियस पर समदाब EFGH 13.1 डिग्री सेल्सियस के समान रहता है सिवाए क्षैतिजिक भाग के जहां द्रवी करण कम होता है 31.1 डिग्री सेल्सियस के ऊपर समदाबी रेखाओं में चैतिजिक भाग पूर्टिया अद्रिश्य हो जाता है ये दर्शाता है कि 31.1 डिग्री सेल्सियस के ऊपर गैस का द्रवी करण नहीं होता चाहे कितना उच्च ताप लगाया गया हो बिंदू एक्स क्रांतिक बिंदू कहलाता है तथा बिंदू एक्स के संगत ताप क्रांतिक ताप कहलाता है गैस का क्रांटिक ताप उस ताप मान के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जिसके उपर इसे दाप का प्रेयुक करते हुए द्रवी कृत नहीं किया जा सकता क्रांटिक ताप पर गैस को द्रवी कृत करने के लिए आवशक दाप क्रांटिक दाप कहलाता है क्रांतिक ताप और क्रांतिक दाप पर गैस के एक मूल कायतन क्रांतिक आयतन कहलाता है द्रव अवस्था द्रव अवस्था में अणू बहुत पास-पास होते हैं और उनमें अंत्रा अणुक बल अधिक प्रबल होते हैं द्रव ना तो कठोर होते हैं ना ही उनकी निश्चित आकरिती होती है। वाश्प दाप द्रवों की वाश्प में परस पर तथा पात्र की दिवारों से संघट्ट होते हैं और वो दाप लगाती है। वाश्पद्वारा पात्र की दिवारों पर लगाया जाने वाला दाब वाश्पद्वाब कहलाता है वाश्पद्वाब तापमान के अनुक्रमानुपाती होता है ये द्रफ की मात्रा से सौतंत्र होता है एक बंध पात्र में द्रव के साथ सामय अवस्था में होने पर वाश्प द्वारा लगाया जाने वाला ताब साम में वाश्प दाब कहलाता है जिस ताप मान पर किसी द्रव का वाश्प दाब वाहे ताब के पराबर होता है वो द्रव का कौथनांग कहलाता है प्रिष्ट तनाव द्रव के प्रिष्ट पर आकर्षण का असंतुलन निर्मित कर देता है। परिणाम सरूप प्रिष्ट पर के अनुँ द्रव के अंदर की ओर आकर्षण बल का अनुभव करते हैं। किसी समतर प्रिष्ट पर प्रिष्ट के समनांतर तथा प्रिष्ट पर कहीं भी खीची गई एक रेखा की एक आंक लंबाई पर लगने वाले लंबवद बल को प्रिष्ट तनाव कहते हैं। इसे गामा द्वारा प्रदर्शित किया जाता है और इसका मात्रक डाइन प्रति सेंटिमीटर या न्यूटन प्रतिमीटर होता है। द्रव का प्रिष्ठिय क्षित्रफल बढ़ाने के लिए अंदर की ओर आकर्शन के सापेक्ष कुछ उर्जा आपूर्दी की जाती है। आइम, वर्ग या न्यूटन प्रतिमीटर में व्यक्त किया जाता है। शयानता का अर्थ प्रवा के प्रती प्रतिरोज से है। ये एक सुस्थापित तथ्य है कि कुछ द्रव जैसे की शहद, गस्टरोयल, ग्लिस्रीन इत्यादी धीमी गती से प्रभाईत होते हैं। जबकि कुछ अन्य द्रव, जैसे की पानी, एथनॉल, इत्यादी तेजी से प्रवाहित होते हैं। इसकार्थ है कि प्रतिक द्रव में प्रवा के प्रती कुछ आंतरिक प्रतिरोज रहता है, जो शयानता या विसक्सिता कहा जाता है। मंद गती से प्रवाहित होने वाले द्रव, तीवर गती से प्रवाहित होने वाले द्रवों की अपेक्षा अधिक शायान माने जाते हैं। प्रतिक ए वर्ग सेंटिमीटर शित्रफल वाली एक्स सेंटिमीटर दूरी से प्रथक तथा निव सेंटिमीटर प्रति सकेंड वेग अंतर वाली दो बेलनाकार पड़तों के बीच नेट घर्शन बल यानि एफ निमनी रूप में व्यक्त है। एफ पराबर एटा ए निव पटे एक्स जहां एटा श्यानता गुणांक है। अब यदि ए बराबर एक वर्ग सेंटिमीटर निव पराबर एक सेंटिमीटर प्रति सेकेंड तथा एक्स पराबर एक सेंटिमीटर तो एफ पराबर एटा। अता शानता गुडानक को उस घर्शन बल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जो एक सेंटिमीटर की दूरी और एक वर्क सेंटिमीटर चेत्रफल वाली दो समनांतर पड़तों के बीच एक सेंटिमीटर प्रती सेकंड का वेग अंतर बनाये रखने के लिए आवशक होत है शानता का SI मातरक निउटन सेकंड प्रती मीटर वर्क सेकंड या एक पॉईस होता है क्या आप जानते हैं ग्रेफाइट अतितीवर प्रयोग में द्रवी की विभिन आवस्थाओं में प्रभेश करता है पहली बार वग्यानिकों ने एक एक्स किरण विक्रित मिनरल को द् 55 सेकंड में जाते देखा नई द्रवे संशिलेशन प्रद्योगी की अल्ट्रा फास्ट इमेजिंग तथा उच्च उर्जा खनत्व विज्ञान के विकास में ठोच से द्रव तथा प्लाजमा अवस्थाओं के अतितीवर चरण पार गमन महतपून है चारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं अणवों के बीच आकर्शन के वेबल जो अणवों को एक साथ रखते हैं वे अंतरा अणवबल कहलाते हैं हाइडोजन आबंद को ऐसे स्थिर वैद्यूत आकर्शन बल के रूप में परिभाशित किया जाता है जो एक अणवों के सहसेयोजी रूप से आबंदित हाइडोजन परमाणों तथा अन्य अणवों के रिण विद्यूती परमाणों के बीच उपस्दित रहता है वह उड़्जा जो अणवों को परस पर दूर करती है उश में उड़्जा कहलाती है बॉयल का नियम कहता है कि किसी गैस के दिये गए द्रवेमान का आयतन नियतांक तापान पर इसके दाप के विद्यूत क्रमानुपाती होता है पीवी बराबर के नियतांक चार्ल्स का नियम कहता है कि नियतांक दाप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन केल्विन मात क्रम पर ताप मान के अनुक्रम अनुपाती होता है वी पटे टी बराबर के एक नियतांक गेल लुसैक का नियम बताता है कि स्थिर आयतन पर किसी निश्चित मात्रा वाली गैस का दाब केलविन तापमान के अनुक्रम अनुपाती होता है P बटे T बराबर K दो नियतांक आवो कादरों के नियम के नुसार, ताप मान तथा दाप की समान दशाओं में, समान आयतन वाली कैसों में, समान संख्या में अड़ों होते हैं वी बटे N पराबर के तीन नियतांक, जहां N गैस के अड़ों की संख्या है आदर्श कैस समीकरण निम्न रूप में व्यक्त किया जाता है, पी वी पराबर N आटी, जहां R सार्वत्रिक कैस नियतांक है डाल्टन का आंशिक दाब का नियम कहता है, कि नियतांक तापमान पर एक निश्चित आयतन में सीमित दो या अधिक अन्योनिक रिया से विहीन गैसों के मिश्रण द्वारा लगाया जाने वाला दाब, समान आयतन में प्रतेक गैस द्वारा अकेले लगाया जाने वाले दा तापमान में कमी तथा दाप में बढ़ोत्री करते हुए गैस का द्रवी करण किया जा सकता है। इसे गामा द्वरा प्रदशित किया जाता है और इसका मात्रक डाइन प्रति सेंटि मीटर या नुटन प्रति मीटर होता है।